प्रूस्कार आप देख रहे हैं आर्वर्ट की उच्खवर नालंदा से हैं नालंदा के लहेरी थाना खित्र इलाखे के रामचंद्रपूर बस अस्टेंड में देरात असमाजिक तको ने सीही ट्रेवाउस बावारत और गोप ट्रांस्पोर्ट के बस में आग लगा दी बस मालिक अजय यादव ने बताया कि रोजाना की तथा चालक बस को चला कर रात्री पराब के लिए रामचंद्रपूर बस अस्टेंड में लगाया था और बह बस के अंदर ही सो रहा था आग लगने की बूसे चालक को आग लगने का पता चला तब उसने बस से कुद कर अपनी ज्यान बचाई यह आग देखते ही देखते बगल के दो बसों को भी अपनी चपेट में ले लिया जिससे तीन बस बुरी तरह से जलकर खाखो गया बही बस मालिक अजय यादम ने घटना के पीखे पुरानी रंजिस की बात को बताई है उन्होंने बताया कि इसी बस के विवाब में उनके पिता की पुर्व में हत्या कर दी गई थी दूसरी ओर बस क्यालक ने बताया कि बस स्टैंड में ना तो कोई पुलिस चौकी है और नहीं बस स्टैंड के चार्व तरफ बस सिसी टीवी कैमरा लगाया गया है जिसके कारण आये दिन ही बस स्टैंड में किसी ना किसी तरह की अन्होंनी होती रहती है घटने की जयनकारी मिलते ही अस्थानिय पुलिस मामले की जाच में जुड़ गई है और लगा त्याया विए बावारत आएव घुब ट्रांस्पोर्ट उसे किसी से ने यह यहां पुलिस रहती है किने हम उस समय पुलिस था उससे रात में हैं रहता है कि ने गार्ड यहां नहीं रहता है कि यह व्योंग कि और नहुता हुआ है कि मैंना भंगाए गया गाली लगी यह एक वह रात में अप्राइब लगा थिया मेरा स्टाफ देखा है मताएंगी समय को आपर साथ कि मुठ पर पर करेंगी स्टाफ लिखा पहले इसको अपना जान भचा गाना जो अब अब वाग लग देखा भी है मेरा श्राप, आपको पर सासां के सामने बता गें कोन लगा है मरे गाली मैल तो निसरी जी के गाड़ी ने है हाँ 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 हो और गाली घोड़ा के चलते में बिता जी को भीत्या कर दिया इनोग आपको एसा लगता रामको धंकी वी दिये रातक चोड़ेंगे जो उन्हें तुग आदा यसा ओना में प्रिसे पुपाया या वो दो